अब भटक भी सकते हैं, क्योंकि यहां पे दो गाउं हैं, अभी दिसम्बर का, अच्छा इसी दिसम्बर को नहीं किला है, नंदिया गोल पार है, हमारे रायपुर जीला है, रायपुर जीला में आप यह गाइस सीगलिंग, हर हर महादेव, गुड मॉर्निंग गाइस, वल्कम इंडिया ट्रावल में आप सभी का स्वागत है, गाइस तो भी मॉर्निंग के साथ बजने को है, देन मैं फर्स्ट क्लस रेडी हो चुका हूँ, और मैं आप लोगों के एक खुबसूरत जगा लेके जाने वाला हूँ, और वसे तो चत्तिगर में आसकल भाई सीवलिंग नि देखला हुआ है, और बोला जाता है कि यह जो शेवलिंग है, वो दीन प्रते दिन बढ़ते ही जा रहा है, अभी तक तो मैं लोगों की मुह से सुना हूँ, कई लोग मुझे इंस्टाग्राम पर मेसेज किये, तो मैं देखा हूँ, और कई लोग फोटो भी सेंड किये थे, और कुछ-कुछ वीडियो भी मैंने देखा हुआ है, तो इसकी जांच पड़ताल करने के लिए हम निकल रहे हैं, भिलाई से, त्रिविया, और आप लोगों को बाई रूलाते हुए चलूँगा कि आप वहां तक कैसे पहुँँ सकते हैं, और क्या वाकई में यह जिसी लिं दिन प्रति दिन बढ़ते जा रहा है, उसकी भी हम जानकरी लेने वाले हैं, तो ठीक है गाइस, अभी निकलते हैं, और यहां से लगबब में गूगल मैप लगा रखा है, तो उसमें दिखा रहा है, यहां से और वाके में गूगल मैप की तुरुपन जा सकते हैं, यह भी आपको जानकरी देने वाला हूँ, तो ठीक है गाइस, आज का व्लोग अपने स्टार्ट करें, अ व्लोड वाला की तुरुपन जा की में गाइस, अ लगवाने स्टार्ट करें, आप गेजीं, शवाला की तुरुपन जास. तो मैं आप लोगों को बाई रूट बताते हुआ आया हूँ कि यहां तक अब कैसे पहुंच सकते हुगल में पित्रूप आएंगे तो अब भटक भी सकते हैं तो मात्री अमार्यश्च कलोओ से 26 क्लमेटर के पर है और अब अने सैडे पर वे तो यहां के बारेो है अपन जानते हैं पहले किसको दर्शन दिये हैं और ये कब से निकला हुआ शिवलिंग तो यहां पर है पंडे जी तो इसे जानकारी लेते हैं पंडे जी बताइए शिवलिंग कब से निकला हुआ है 19 तारिक से 19 तारिक से कौन से 19 तारिक अभी दिसंबर का अच्छा इसी दिसंबर को निकला शिवलिंग अच्छा सीवली मुहलब की दिन प्रती दिन बढ़ते जा रहे हैं इसका रूप जो है बढ़ते जा रहा है बढ़ते जा रहा है मोटाई और रूचाई अच्छा पहले कितना था जब आप देखे थे हम देखे थे उसके 6 इंच था हो चेंच अभी कितना इंच हो गया होगा अरे बाफ रेड़ फीट तो मैं लेकि रेगुलर बढ़ती जा रहा है अच्छा मुट अच्छा अच्छा तो यहां पर हमले कि त्रेविया दो गाउं है क्या एकी गाउं नहीं आगे मैं पर जो सिंगा वाले है अच्छा अच्छा ठीक है कर दो क्या दिक्क है तो जो है ना जो इंतरनेट में देख थे ओमा वही दिखा थे रायपूर एरिया करने दिखा थे कि देर समों की अधर करने के लिए तो पहुंच रहे हैं कि डर्षन कि यह आщее दर्शन करने के लिए पंडाल इस तरह से बना के रखे हुए हैं, तो हम भी जूते चपल उतार दिये हैं, देखो, अच्छा, बंदे का, चलो, कोई बात नहीं भाई, यह दो को यहां पर शीवलिंग, यह गाइस शीवलिंग, हर-हर महादेव, तो देख सकते हैं, यह शीवलिंग दीन प्रते दीन बढ़ती जा रहा है, और आकार भी चौड़ा होते जा रहा है, ऐसा करके बतला है, पंडी जी यहां पर, और वाकी में काफी बढ़ा है, शीवलिंग यहां का, कि सनपूर में आपने देखा होगा, कि सनप जुर्था बाया, ति ऊक्रथा जवां नवाया, लाया, बटा लाया, आgा का रिखा में मोलग इास त्परेश आपोर देखा होगा है, व्हार में झाले प्रते जाम जार वो फिटेजना वाले जानारी बदाव corporate- ग्सक्षां, जामरें वीलिंग से भाषां, यौक्षा में तो मैं आपने को को दर्सन कराया और यहां के बारे में भी पंडी से मने पूछ के बतला है कि यह निकला हुआ है महलब कि 19 तरीफ दिसंबर को निकला है यह शीवलिंग और आप देख सकते हैं शीवलिंग काफी बड़ा शीवलिंग है गाइस यह जो शीवलिंग है बहुत छो चोटा साता लेकिन यहां के जो सीवलिंग काफी बड़ी सीवलिंग है मुटाई भी अच्छी खासी है शीवलिंग की और बोला जा रहा है कि दिन प्रते दिन यह सीवलिंग बढ़ते ही जा रहा है इस वज़े से लोग भी आ रहे हैं देखने के लिए और जैसे की कंफूज हैं तो कम हैं जैसे जैसे लोगों को पता चलते जा रहे हैं वैसे वैसे लोग पहुंचते जा रहे हैं और मुझे लगता है कि किसनपूर में जिस तरह तो लाइक करिएगा प्रस्क्राइब करिएगा मिलते हैं बहुत जले एक नए व्लॉग